आज के वीडियो में बहुप्रभावी जीन अर्थात Pleiotropic Genes को समझाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो ऐसे जीन जो एक से अधिक गुणों को प्रभावित करने में समर्थ होते हैं उन्हें बहुप्रभावी जीन कहते हैं। तो इस परिभाषा को ऐसे समझो जैसे आप टेलीविजन देखते देखते खाना भी खा रहे हो, मोबाइल भी चला रहे हो, तो एक साथ कई कार्य कर रहे हो। इसी तरह से कुछ जीन्स एक से अधिक गुणों को प्रभावित करते हैं, उन्हें ही बहुप्रभावी जीन्स कहते हैं। अथवा इस परिभाषा को और सरल भाषा में कहें तो ऐसे जीन जो एक से अधिक लक्षणों को नियंत्रित करते हैं उन्हें ही बहुप्रभावी जीन्स अथवा Pleiotropic Genes कहते हैं। बहुप्रभावी जीन्स के अगर उदाहरणों को देखा जाए तो पहला उदाहरण है जैसे मटर में एक ही जीन पुष्प के रंग को भी प्रभावित करता है और बीजावरण के रंग को भी प्रभावित करता है। बीजावरण यानी बीज के आवरण का, जो बाहरी वाला आवरण होता है उसके रंग को भी प्रभावित करता है। मतलब एक ही जीन है वो फूल और बीज के रंग को प्रभावित कर रहा है। अगर दूसरे उदाहरण को देखा जाए तो ड्रोसोफिला में सफेद नेत्रों के रंग को निर्धारित करने वाला जो जीन होता है, जो ड्रोसोफिला है, ड्रोसोफिला में सफेद नेत्रों के रंग को निर्धारित करने वाला जीन मादा में शुक्राणुओं को संचित करने वाले अंग तथा अन्य रचनाओं के आकार को भी प्रभावित करता है। इसी तरह से सिकल सेल जो एनीमिया है, sickle cell anaemia में एच बी एस जीन आरबीसी को हंसियाकार बना देता है, हंसियाकार या हंसिया जैसे बना देता है, जिसे sickle cell anaemia पैदा होती है। और यही जीन मलेरिया रोग से सुरक्षा भी प्रदान करता है। तो इस तरह से एकल जीन के ऐसे बहुप्रभाव को बहुप्रभाविता कहा जाता है और ऐसे जीन को बहुप्रभावी जीन अथवा Pleiotropic Genes कहा जाता है। बता दें कि जीवों में कुछ ऐसे भी जीन होते हैं जो उनके विशिष्ट लक्षणों को तो प्रभावित करते ही हैं, साथ ही वह उनके जीवन चक्र की किसी न किसी अवस्था में घातक भी होते हैं। इसीलिए इन्हें घातक जीन्स अथवा मृत्युकारक जीन्स भी कहा जाता है या Lethal Genes भी कहते हैं। घातक जीन्स कहो चाहे Lethal Genes कहो या मृत्युकारक जीन्स भी कहा जाता है, क्योंकि ये जीवन की किसी न किसी अवस्था में उस जीव के लिए घातक होते हैं। और इसको अगर उदाहरण से समझें तो एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे एल क्यूनाट। एल क्यूनाट ने पता लगाया कि घरेलू चूहे में बालों का पीला रंग कैपिटल वाई भूरे रंग या भूरे रंग को कहते हैं ब्राउन कलर पर प्रभावी होता है। मतलब इन्होंने देखा कि चूहों में त्वचा के पीले रंग का जीन आभासी तौर पर प्रभावी जीन है और इसका अप्रभावी जीन स्मॉल वाई ब्राउन रंग या भूरे रंग का निर्धारण करता है। तो क्यूनाट ने जितनी बार पीले और भूरे चूहों में संकरण किया, यानी इन्होंने कई बार पीले और भूरे चूहों में संकरण करवाया, क्रॉस करवाया, अथवा कह लीजिए कि येलो और एगोटी चूहों में क्रॉस करवाया। एगोटी क्या है? तो भूरे चूहे होते जो हो उन्हें एगोटी चूहे कहा जाता है। तो एगोटी चूहों में क्रॉस किया उतनी बार एफ वन पीढ़ी में दोनों प्रकार के चूहे एक अनुपात एक के अनुपात में उत्पन्न हुए। यानी जब जब पीले और भूरे चूहों में क्रॉस करवाया तब तब उन्हें पीले और भूरे रंग के चूहे बराबर अनुपात में प्राप्त हुए। इन्होंने जब ऐसा देखा तो उन्हें संदेह हुआ कि चूहों की आबादी में पीले बालों वाले शुद्ध नस्ली चूहे नहीं होते हैं, अर्थात समयुग्मजी या होमोजाइगस नहीं होते हैं। इसीलिए उन्होंने अब दो पीले चूहों में संकरण किया या दो पीले चूहों में क्रॉस करवाया और पीले चूहों को आपस में क्रॉस कराने पर उनकी संतानें, यानी उनकी सारी संतानें पीली नहीं थी, मतलब इसमें भी पीले व भूरे बालों वाले चूहे दो अनुपात एक के अनुपात में उत्पन्न हुए, जबकि मेंडल पद्धति के अनुसार अनुपात तीन अनुपात एक का होना चाहिए था। तब इस संकरण की मादाओं का विच्छेदन करके उन्होंने भ्रूणों की जांच की। तब उन्होंने क्या किया कि जो मादाएं थीं उनका विच्छेदन किया और विच्छेदन करके उनके भ्रूण की जांच की, तो उन्हें पता लगा कि प्रबल समयुग्मजी यानी कैपिटल वाई वाई भ्रूणों की भ्रूणीय विकास की अंतिम प्रवस्थाओं में मृत्यु हो जाती है, यानी वो मर जाते हैं। इस प्रकार सिद्ध हुआ कि इस लक्षण के प्रभावी जीन यानी कैपिटल वाई के दो प्रभाव होते हैं, विषम युग्मजी जीनोटाइप यानी heterozygous genotype capital Y small Y में इसका प्रभाव बालों के पीले रंग का होता है, लेकिन समयुग्मजी अर्थात होमोजाइगस जीनोटाइप यानी कैपिटल वाई वाई में इसका प्रभाव घातक तथा मृत्युकारक होता है। तो इसीलिए इसको मृत्युकारक या घातक जीन्स भी कहा जाता है।